इस वीडियो के अंदर हम लोग डिस्कस करने वाले हैं ITR filing for the salary and the mutual fund. जी हाँ, तो देखिए मैं प्रोफेशनली एक टैक्स एक्सपर्ट हूँ, तो इस साल मैंने अधिकतर जितनी भी आईटीआर फाइल की है, मैंने ये नोटिस किया है कि आजकल हर कोई लोग Mutual Fund में ज़रूर इन्वेस्ट करता है और सेल आउट भी करता है। तो उसको रिपोर्टिंग कैसे करना है ITR Filing करते टाइम पे, कौन सा आईटीआर फॉर्म आपको सेलेक्ट करना है, स्टेप बाय स्टेप प्रोसीजर क्या रहता है, प्लस मान लीजिए अगर आपको लॉस भी हुआ है तब भी आपको रिपोर्ट करना है, ताकि उसका जो एडवांटेज होता है सेट ऑफ का या कैरी फॉरवर्ड लॉसेस का वो आप उठा सको। तो उसके क्या रूल है, और रिसेंटली बजट के अंदर टैक्स रेट भी इसके ऊपर चेंज हो चुका है, तो ये सब कुछ आपको जानने को मिलेगा आज एक ही वीडियो के अंदर, तो प्लीज़ पूरा वीडियो ज़रूर देखिएगा। स्टार्ट करने से पहले बताना चाहूँगा, अगर आप हर एक सेगमेंट की आईटीआर प्लानिंग और टैक्स फाइलिंग दोनों सीखना चाहते हो या प्रैक्टिकली जो है किसी एक्सपर्ट के थ्रू ITR Filing भी कराना चाहते हो, link in the description box, एक बार प्लीज जरूर चेकआउट कीजिए। पहले बात करते हैं कि कौन सा आईटीआर फॉर्म फाइल करना पड़ता है। तो देखिए, अगर आपके सिर्फ Salary से या फिर आपकी Mutual Fund से इनकम हो रखी है तो नॉर्मली आपको itr 2 फाइल करना पड़ता है, जहाँ पे कैपिटल गेन और Salary का शेड्यूल मिल जाता है। itr 3 रेयर केस में होता है, जहाँ पे मान लीजिए Salary के साथ में कहीं पे आपने फ्रीलांसिंग की है, वहाँ से अगर आपकी प्रोफेशनल कोई इनकम हो रखी है या आप साइड में कोई बिजनेस भी कर रहे हो, साथ में अगर आपका इंट्राडे या एफ एंड ओ वगैरह रहता है, तो उस केस में आपको itr 3 फाइल करना पड़ता है। अब फाइलिंग के लिए इंपॉर्टेंट दो डॉक्यूमेंट की रिक्वायरमेंट रहती है कि Mutual Fund में आपको प्रॉफिट या लॉस कितना हुआ है। भाई उसका बेस्ट तरीका यह है कैम्स और के फिनटेक। आपने कहीं पे किसी भी Mutual Fund में इन्वेस्ट किया हो, ये दोनों एंटिटीज आपको सारी रिपोर्ट्स निकाल के दे देती है। मैं आपको लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। देखो आपको यहाँ पे क्या करना है ना, जैसे मैंने फाइनेंशियल ईयर 23 और 24 सेलेक्ट कर लिया, अपना ईमेल डालो, पैन नंबर डालो, डिलीवरी ऑप्शन के अंदर ईमेल या डाउनलोड लिंक सेलेक्ट कर लो, Mutual Fund के अंदर सारी एएमसी सेलेक्ट कर लो, स्टेटमेंट फॉरवर्ड में एक्सेल चूज कर लो और अपना मनपसंद पासवर्ड डाल के सबमिट कर दो। सेम कहानी आपको के फिनटेक पे करनी है। होता क्या है, थोड़ी देर में आपको कैम्स और के फिनटेक की तरफ से ईमेल मिलता है जिसके अंदर आपको डाउनलोड लिंक मिल जाती है। और इस स्टेटमेंट को जैसे आप ओपन करोगे, सबसे बढ़िया बात यह है कि यहाँ पे आपको दिमाग लगाने की जरूरत नहीं पड़ती है कि मेरे को लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन हुआ है या लॉस हुआ है, या फिर शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन या लॉस हुआ है। तो इस शीट के अंदर आप देख सकते हो, जैसे मेरे पास ये कैम्स की शीट है, यहाँ पे आपको दोनों बता देगा, ओवरऑल समरी बता देगा इक्विटी की और ओवरऑल समरी बता देगा नॉन इक्विटी की। अब इसके अंदर मैं आपको थोड़ा सा समराइज कर देता हूँ। जैसे आप स्क्रीन के सामने आप देख सकते हो, ऊपर वाला जो कॉलम होता है, अगर आपका इक्विटी से कोई भी शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन या लॉस हुआ है तो ये ऊपर तीन कॉलम के अंदर आपको दिखा देगा। अगर आपका लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन बनता है तो ये जो लास्ट वाला कॉलम है बेसिकली उसके अंदर आपको दिखा देगा। ऐसे ही अगर मैं यहाँ पे नॉन इक्विटी की बात करूँ, यानी कि जो डेट बेस्ड Mutual Funds होते हैं उस पर तो एक सिंपल सा रूल लगता है, चाहे आपका लॉन्ग टर्म हो शॉर्ट टर्म हो, टैक्स के अंदर हमेशा उसको शॉर्ट टर्म की तरह ही ट्रीट किया जाता है। तो यहाँ पे आपको ऊपर वाले कॉलम के अंदर ये दिख जाता है मेरा कितना शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन बना है।
पहले इसके ऊपर इंडेक्सेशन का बेनिफिट ज़रूर मिलता था, लेकिन अब से गवर्नमेंट ने उसको भी हटा दिया है। चलो भाई सीधा मैं आपको ले चलता हूँ ITR Filing के अंदर कि आपको ITR Filing कैसे करनी है। तो पोर्टल के ऊपर सबसे पहले लॉगिन कर लीजिए, ई फाइल सेक्शन के अंदर जाइए, फाइल इनकम टैक्स रिटर्न, यहाँ पे आपको 2425 सेलेक्ट कर लेना है, ऑनलाइन मोड सेलेक्ट कर लीजिए। अब यहाँ पे आपको ITR फॉर्म सेलेक्ट करना है, तो जैसे मैं ITR 2 को सेलेक्ट कर लेता हूँ और प्रोसीड कर देता हूँ। लेट्स गेट स्टार्टेड बटन पे क्लिक करना है। रीजन पूछेगा क्यों फाइल करना चाहते हो, तो जैसे मैंने अदर सेलेक्ट कर लिया, कंटिन्यू बटन पे क्लिक किया। अब देखिए यहाँ पे शेड्यूल पूछेगा, तो आपको सिर्फ एक काम करना है। देखिए इनकम वाले में Salary तो बाय डिफॉल्ट सेलेक्ट होगा ही है, इसलिए आप ITR 2 फाइल कर रहे हैं। साथ में जो कैपिटल गेन है उस पर टिक बॉक्स नहीं लगा होगा, तो उसके ऊपर आप टेक्स्ट बॉक्स लगा लीजिए कैपिटल गेन और 112 ए के ऊपर। अब आप देखेंगे आपकी स्क्रीन के सामने काफी सारे शेड्यूल खुल जाएंगे, तो वन बाय वन करके हमको कंफर्म करना है। शुरुआत करते हैं जनरल इन्फॉर्मेशन के साथ। जनरल इन्फॉर्मेशन में आपको सिर्फ यहाँ पे एक डिसीजन लेना पड़ेगा कि आपको न्यू टैक्स रिजीम के साथ में जाना या ओल्ड टैक्स रिजीम के साथ में। मैं आपको सिंपल सा क्लियर कर देता हूँ कि आपका जो शॉर्ट टर्म या फिर लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन होता है उसके ऊपर जो टैक्स रेट है उसके ऊपर कोई इंपैक्ट नहीं आने वाला है, चाहे आप न्यू सेलेक्ट करो या फिर ओल्ड सेलेक्ट करो। केवल जो आपकी Salary होगी वहाँ पे ज़रूर इंपैक्ट आएगा। तो बेस्ट तरीका क्या है, पहले इस ITR को आप न्यू टैक्स रिजीम के अंदर ड्राफ्ट करो, यानी इस ऑप्शन को आपको नो रखना है। फिर वापस जो है इसी ऑप्शन पे आके आपको येस करना है। इससे आपको इम्पैक्ट पता चल जाएगा कि, अ, new versus old tax regime का मेरी इनकम पे के ऊपर क्या इंपैक्ट आ रहा है, कितना मेरा टैक्स ज़्यादा बन रहा है या कितना कम बन रहा है। तो उसके अकॉर्डिंग भाई आप सेलेक्ट कर सकते हो कि मेरे को न्यू के साथ जाना है या फिर ओल्ड के साथ जाना है। नीचे आप देखेंगे तो यहाँ पे आपको अपना रेजिडेंशियल स्टेटस सेलेक्ट करना है। तो जैसे मैंने यहाँ पे 182 डेज वाली कंडीशन सेलेक्ट कर ली है। बहुत सारे नीचे क्वेश्चन है, मोस्टली सभी के जवाब यहाँ पे नो के अंदर रहने वाले हैं। अब अगला हमारा जो शेड्यूल रहता है वो Salary का शेड्यूल रहता है। अगर आपका फॉर्म 16 इश्यू रखा है आपको डिटेल्स यहाँ पे प्रीफिल्ड मिलेगी, वरना यहाँ पे एडिट बटन के ऊपर क्लिक करो, अपना ने-, नाम डालो, एम्प्लॉयर का नाम डालो, एड्रेस डालो, पिन कोड डालो और सिंपली यहाँ पे बेसिक Salary के अंदर अपने 12 महीने की जो Salary है वो आप पुट कर सकते हो। तो जैसे मान लीजिए मैंने 7 लाख रुपीस यहाँ पे Salary एंटर कर दी है, नीचे आपको अलाउंसेस का कॉलम मिलेगा जिसके अंदर आप H R A, L T A ले सकते हो, लेकिन न्यू टैक्स रिजीम में वो अलाउ नहीं रहते हैं। तो अगर आपको न्यू टैक्स रिजीम के साथ जाना है तो ये बेनिफिट्स आपको नहीं देखने को मिलेंगे। तो जब वापस आप वापस जनरल इन्फॉर्मेशन जाके जब उस ऑप्शन को नो करोगे तब जाके यहाँ पे आपको L T A, H R A के बेनिफिट्स या कॉलम देखने को मिल जाएंगे। बाकी न्यू टैक्स रिजीम में 50,000 रुपये की डिडक्शन मिलती है। प्रोफेशनल टैक्स का ये कॉलम अनेबल करना है तो ओल्ड टैक्स रिजीम की तरफ जाना पड़ेगा। अब आता है हमारा मेन कॉलम जिसके लिए हम लोग ITR 2 को सेलेक्ट कर रखा है, वरना तो हम लोग ITR 1 ही फाइल कर लेते, वो है कैपिटल गेन। जी हाँ, अब कैपिटल गेन का शेड्यूल खुलते ना बहुत सारे क्वेश्चन पूछेगा। सबसे बेस्ट तरीका क्या है, आप अपना सिंपली कैम्स का और के फिनटेक की फाइल को ओपन कर लीजिए।
तो मान लीजिए सिर्फ आपका इक्विटी से लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन या शॉर्ट टर्म कैपिटल लॉस या फिर गेन है, तो उस केस में सिर्फ दो कॉलम आपके ऊपर एप्लीकेबल होंगे, 111 ए करके और 112 ए करके। 111 ए शॉर्ट टर्म के लिए है, 112 ए जो है लॉन्ग टर्म के लिए है। लेकिन Mutual Fund में अगर आपके पास डेट बेस्ड Mutual Fund है वो आपने बेचे, उसके ऊपर आपने प्रॉफिट कमाया है जो कि नॉन इक्विटी का पार्ट होता है, तो उस केस के अंदर आपको ये जो थर्ड वाला ऑप्शन है ना वो भी सेलेक्ट कर लेना है। अब यहाँ पे आपको क्या करना है, जैसे 111 ए के अंदर मेरे को एंट्री करनी है तो मैं ऐड डिटेल्स के ऊपर क्लिक करूंगा, यहाँ पे 111 ए पे सेलेक्ट कर लूंगा। अब full value of the consideration निकालना है मेरे को, यानी टोटल सेल वैल्यू। तो ये कहाँ से पता लगेगी, कैम्स का भाई अपना स्टेटमेंट खोल लो। जैसे मैं इक्विटी वाले कॉलम के अंदर आ गया तो वैसे तो यहाँ पे आप देखोगे मेरे जीरो जीरो है, कोई भी मेरा शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन या लॉस नहीं है। लेकिन एग्जाम्पल के लिए मैं आपको बताना चाहूँगा, जैसे मान लो full value of the consideration के अंदर यहाँ पे टोटल के अंदर कोई अमाउंट लिखा होता तो वही एग्जैक्ट अमाउंट यहाँ पे मैं पुट कर देता। तो जैसे मान लो मैंने 10 लाख रुपए एंटर कर दिया और उसकी मेरी जो कॉस्ट आ रखी थी वो मान लीजिए 8 लाख रुपीज़ आ रखी थी, तो मेरा 2 लाख रुपए का शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन का प्रॉफिट हो गया जो मुझे यहाँ पे बुक करना है। इसी तरह ये लॉस होता तो मान लो मैं 8 को अगर मैं ट्वेल्व लाख रुपीज़ कर देता हूँ, यहाँ पे आप देखोगे 2 लाख रुपए का मेरा लॉस हो गया। तो ऑब्वियसली बात है कॉस्ट को अगर आप इंक्रीज करोगे तो यहाँ पे लॉस बुक हो जाएगा। तो जो भी आपका प्रॉफिट है लॉस है उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे आपको एंट्री डालनी है। मैं दोनों का इफेक्ट बताऊंगा अभी कि दोनों का इफेक्ट क्या होता है। फिर नेक्स्ट कॉलम आपका 112 ए करके होता है जिसमें आपको LTCG long term capital gain डालना पड़ता है। तो यहाँ पे मैंने 112 ए खोल लिया, ऐड डिटेल्स पे क्लिक करूंगा, दो ऑप्शन मिलेंगे। अगर 2018 के पहले कोई Mutual Fund खरीद करके मैंने बेचा है अब जाके, तो ये वाला ऑप्शन सेलेक्ट करना है, वरना सिंपली नेक्स्ट ऑप्शन आप सेलेक्ट कर लीजिए। यहाँ पे भी full value of the consideration और कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन डालनी है। ये कहाँ से मिलेगी, सेम कहानी है आपके कैम्स और के फिनटेक के स्टेटमेंट से। तो यहाँ पे आप बाकायदा देख सकते हो अब मेरा लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन यहाँ पे बन रहा है। तो टोटल जो भी मेरी सेल वैल्यू है बारह नौ सौ सत्तर रुपये, वो मैंने सिंपली यहाँ पे पुट कर ली। ध्यान रखिएगा ये जो वैल्यूज़ होगी वो आपको कंबाइन डालनी है, यानी कैम्स की भी डालनी है और के फिनटेक की भी डालनी है, तो दोनों को कंबाइन लेके चलिएगा। तो यहाँ पे भाई मैंने अपना दो हज़ार नौ सौ सत्तर रुपये का लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन मैंने यहाँ पे बुक कर दिया। अब वैसे इसके ऊपर 1 लाख की एग्जेम्पशन लिमिट भी मिलती है जो इस साल से बढ़ करके एक लाख पच्चीस हज़ार रुपये हो गई है, लेकिन अभी उसका जो कॉन्सेप्ट या इफेक्ट है वो अभी मैं आगे जाके बताऊंगा। देखो ये मैंने यहाँ पे शॉर्ट टर्म की भी एंट्री डाल दी, लॉन्ग टर्म की भी एंट्री डाल दी। अब इसके ऊपर अगर आपको पता करना है कि टैक्स कैसे लग रहा है मेरा, तो आपको क्या करना है, नीचे जाना है, यहाँ पे शेड्यूल स्पेशल इनकम दिया हुआ है, इसके ऊपर आप क्लिक कर लो। तो यहाँ पे आप बाकायदा देख सकते हो 111 के अंदर 2 लाख रुपए का प्रॉफिट हमने बुक किया था, 15% का टैक्स बन रहा है 30,000 रुपए का। लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन के अंदर यहाँ पे 1 लाख रुपए की एग्जेम्पशन भाई मेरे को मिल रही है, ठीक है। तो मेरा कोई भी यहाँ पे टैक्स नहीं बन रहा। अगर 1 लाख के बियॉन्ड ये प्रॉफिट होता तो 10% का मेरा यहाँ पे टैक्स लग जाता एक लाख रुपए की एग्जेम्पशन माइनस करने के बाद। इसी तरह मान लो अगर आपका कोई डेट बेस्ड Mutual Fund है जिसके ऊपर लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन या शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन है, वैसे लॉन्ग टर्म जैसे मैंने बताया कि अब रूल वो हट चुका है, हमेशा आपको शॉर्ट टर्म ही यहाँ पे डालना पड़ेगा। तो यहाँ पे आपको थर्ड वाला कॉलम मिल जाएगा जो ऑलरेडी हमने सेलेक्ट किया हुआ है। सिंपली यहाँ पे भी आप अपना शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन जो है सेलेक्ट कर लो। अपने कैम्प्स के स्टेटमेंट के अंदर देखो कि भाई जो नॉन इक्विटी वाला है ना उसके अंदर क्या क्या वैल्यूज़ दे रखी है, तो यहाँ से सिंपली अपना full value of the consideration ले लो और कॉस्ट ले लो, तो अपने आप आपका शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन जो डेट बेस्ड Mutual Fund होगा या जो हाइब्रिड होगा उसका प्रॉफिट निकल के आ जाएगा। अब चलो मैं आपको ना इंपैक्ट बता देता हूँ कि लेट सपोज ये तो हो गई प्रॉफिट की बात जहाँ पे आपका ना टैक्स भी बन रहा है और टैक्स लग भी रहा है। मान लो आपका लॉस हुआ होता तो उसका आपको एडवांटेज क्या मिलता। तो देखो यहाँ पे मैं आपको सेट ऑफ रूल समझाना चाहूंगा कि आपका जो इक्विटी का शॉर्ट टर्म कैपिटल लॉस होता है ना वो आपके शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन के प्रॉफिट और लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन के प्रॉफिट दोनों के साथ में सेट ऑफ हो सकता है। और अच्छी बात यह कि मान लो इस साल अगर आपको कोई प्रॉफिट नहीं है तो उसको आप आठ साल तक कैरी फॉरवर्ड कर सकते हो और नेक्स्ट ईयर अगर कोई प्रॉफिट हुआ तो उसके अगेंस्ट भी आप सेट ऑफ कर सकते हो। लेकिन अगर मैं लॉन्ग टर्म कैपिटल लॉस की बात करूं तो वो केवल लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन वाले जो प्रॉफिट्स होंगे ना उसी के साथ में सेट ऑफ होगा, शॉर्ट टर्म के प्रॉफिट के साथ सेट ऑफ नहीं हो सकता है। और उसका भी सेफ फंडा है, आठ साल तक आप कैरी फॉरवर्ड कर सकते हो हर साल। लेकिन ध्यान रखिएगा ये लॉसेस भी कैरी फॉरवर्ड अगर आपको करने हैं ना प्रॉपर तरीके से तो हर साल बकायदा ड्यू डेट के पहले आपको आईटीआर फाइल करनी पड़ेगी। जी हाँ, अगर आप आईटीआर फाइल नहीं करोगे तो ऐसा नहीं होगा कि चार साल मैंने रिटर्न भरी नहीं, पाँचवें साल अच्छा खासा प्रॉफिट है, पिछले चार साल के अंदर लॉस है तो मैं पिछले सालों का लॉस जो है क्लेम कर लूँ, ऐसा पॉसिबल नहीं होगा। तो मेक श्योर कीजिए हर साल आपको आईटीआर फाइल करनी है। तो एग्जाम्पल के लिए जैसे मैंने मान लो यहाँ पे पाँच लाख रुपए का शॉर्ट टर्म कैपिटल लॉस डाल दिया, तो अब आप देख रहे हो ये पाँच लाख रुपए लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन को भी सेट ऑफ कर रहा है, ठीक है, और शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन को भी सेट ऑफ कर रहा है, ठीक है। तो ये एडवांटेज हो जाता है भाई, अगर आपके पास शॉर्ट टर्म लॉसेस है ना, आप एलटीसीजी और एसटीसीजी के दोनों के प्रॉफिट्स को सेट ऑफ कर सकते हो। और अगर आपको पता करना है कि भाई अगर मेरा अच्छा खासा लॉस है क्या वो कैरी फॉरवर्ड होकर हो रहा है कि नहीं हो रहा नेक्स्ट ईयर के लिए, तो यहाँ पे आपको शेड्यूल सी एफ एल दिया हुआ है, इसके अंदर आपको सिंपली जाना है और जब बॉटम के अंदर नीचे नीचे जाओगे तो यहाँ पे आप देख सकते हो जितना भी आपका लॉस है वो नेक्स्ट ईयर के लिए कैरी फॉरवर्ड हो रहा है और आपको बकायदा यहाँ पे मेंशन भी किया गया है। बस भाई फिर तो आपकी सारी चीज़ें हो चुकी है। अदर शेड्यूल के अंदर नॉर्मली आपका बैंक का इंटरेस्ट हो गया, आपका डिविडेंड की इनकम हो गई, ये चीज़ें आपको बाय डिफॉल्ट ना प्रीफिल्ड मिल जाती है। लास्ट में आपको कंप्यूटेशन और टोटल इनकम डालना है, तो यहाँ पे भी कोई फिगर्स डालने की जरूरत नहीं है, आपने जो चीज़ें डाली होगी आपको समरी दिखा देगा सिंपली। लास्ट कॉलम में आपको यहाँ पे टैक्स लायबिलिटी बता देगा कि जो भी आपने यहाँ पे जो इनकम डाली है उसके अकॉर्डिंग कितना आपका टैक्स वगैरह बन रहा है। जी हाँ, तो यहाँ पे देखो अगर नॉर्मल रेट्स है तो यानी इसका मतलब है जो आपकी नॉर्मल इनकम है उसके ऊपर बन रहा है। स्पेशल रेट्स का मतलब है कि आपने जो शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन डाला हुआ है या लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन डाला हुआ है उसके प्रॉफिट पे जो भी टैक्स बन रहा होगा वो आपको यहाँ पे दिखाई देगा।
अगर टैक्स पे करना है तो अमाउंट पेबल आएगा, टीडीएस ज़्यादा है तो हो सकता है यहाँ पे आपको रिफंड मिले। प्लस यहाँ पे आपको कंपैरिजन भी करना है कि मेरे लिए न्यू ज़्यादा बेटर है या फिर ओल्ड ज़्यादा बेटर है। और उसका मैंने स्टार्टिंग ऑफ द वीडियो आपको बताया था कि दोनों तरीके से आपको आईटीआर ड्राफ्ट करनी है, पहले न्यू में करनी है फिर आपको ओल्ड के अंदर करनी है और उसके बाद में आपको चेक करना है। और भाई अगर सब कुछ सही हुआ तो आपका आईटीआर 2 का वैलिडेशन सक्सेसफुल हो जाता है। और भाई अगर सब कुछ करेक्ट हुआ तो आपका आईटीआर 2 का वैलिडेशन जो है सक्सेसफुल हो जाता है। सिंपली एक आधार ओटीपी डालो और आप अपनी आईटीआर 2 को यार सबमिट करा सकते हो ऑफिशियल पोर्टल के ऊपर। अब देखो इस साल से बजट 2024 के अंदर अगर मैं चेंजेस की बात करूं तो चेंजेस ये हुआ है कि अभी हम लोगों ने देखा जो 15% का टैक्स रेट लग रहा था ना वो अब हो चुका है 20% का, और जो 10% का टैक्स रेट लग रहा था 1 लाख की एग्जाम्पशन के बाद वो हो चुका है 12.5% का। लेकिन अच्छी बात है कि 1 लाख की जगह 1.2.5 लाख रुपीस की अब आपको एग्जाम्पशन मिलेगी। बाकी जो लॉसेस के रूल है ना वो सेम है। तो गाइस अब आप लोगों को अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा कि ये Mutual Fund के लॉसेस की प्रॉफिट की रिपोर्टिंग कैसे हो सकती है, और हर साल करोगे तो भाई आपको ही ज़्यादा यहाँ पे बेनिफिट देखने को मिलेगा। कई लोग भाई मिस्टेक ये भी करते हैं कि वो एक नॉर्मल आईटीआर 1 फाइल करते हैं सिर्फ Salary के इनके इनकम के साथ, उनको लगता है कि गवर्नमेंट को क्या ही पता लगेगा। लेकिन मैं आपको फ्रैंकली बताना चाहूँगा 10 रुपये का भी Mutual Fund अगर आप बाय करते हो या सेल करते हो ना, तब भी गवर्नमेंट को यहाँ पे रिपोर्टिंग होती है। आप यहाँ पे अपना एएस का स्टेटमेंट देख सकते हो। जितने भी भाई आपने Mutual Fund सेल किए है या जितने भी परचेज किए, चाहे एफडी परचेज किए, कुछ भी परचेज किया है ना, आजकल सब कुछ जो है इनकम टैक्स डिपार्टमेंट रिपोर्टिंग रखता है और ये रिपोर्टिंग बाकायदा आपको पोर्टल पे दिखती भी है। तो guys hope you like this video. ऐसे ही अगर आप डेप्थ के अंदर हर एक चीज़ की ITR Filing या प्लानिंग सीखना चाहते हो, link in the description box, या आप हमारी कंपनी से भी फाइल कराना चाहते हो, link in the description box. और आप लोगों के फीडबैक ज़रूर मुझे बताइएगा कमेंट सेक्शन के अंदर। Thank you guys, thank you very much.